गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और गर्मियों में अक्सर मन करता है कुछ ऐसा पिया जाए जो हमें अंदर तक ठंडक प्रदान करे और जिससे बहुत ही राहत मिले। तो आज मैं आपके साथ summer special delicious two types masala chaach recipe share करने जा रही हूँ, जो गर्मियों में बहुत ही राहत दिलाती है और गर्मियों में इसे ज़्यादातर हम सभी पीना पसंद करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक मिक्सी का जार लेना है और इसमें टू टेबल स्पून धनिया पत्ते डाल देने हैं और वन टेबल स्पून इसमें हमें डालने हैं पुदीने के पत्ते। और अब ये मैंने एक हरी मिर्च इस तरह तोड़ कर डाल दी है और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, जार का ढक्कन बंद करेंगे और इन सब चीज़ों को दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे। पुदीना पत्ता हमने वन टेबल स्पून लिया है और धनिया पत्ते टू टेबल स्पून लिए हैं। इसी तरह आपको इनका मेज़रमेंट रखना है। अब यहाँ पर हमने इन्हें दरदरा पीस कर तैयार कर लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप दही। ये मैंने ताज़ा दही लिया है, एक चौथाई चम्मच सफ़ेद नमक डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है काला नमक। दोनों ही तरह के नमक आपको इसमें डालने हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच जा रहा है भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब हम इसमें डाल देंगे पानी और जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे हम ब्लेंड करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए हमने छाछ बनाकर तैयार कर लिया और इसे हम सर्व कर लेते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी डिलीशियस ठंडक देने वाली ये छाछ हो गई है तैयार। अभी छाछ काफ़ी गाढ़ी है, हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। अब पानी को अच्छी तरीके से इस तरह स्पून से हम मिक्स करेंगे और इस छाछ के ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा ही इसके ऊपर जाएगा भुना हुआ जीरा पाउडर। ये देखिए ऊपर से कितनी सुंदर लग रही है छाछ। और इसे हम गार्निश करेंगे पुदीना पत्ते से। ये देखिए अब ये बहुत ही टेस्टी धनिया पुदीना छाछ हो चुकी है बनकर तैयार। तो आप भी इन गर्मियों में ये छाछ ज़रूर बनाइए। ये छाछ बहुत ही ठंडक प्रदान करती है और पीने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम बनाएंगे दूसरी मसाला छाछ। तो यहाँ पर मैंने फिर से मिक्सी का जार लिया है और इसमें डाल दिया है आधा कप दही। दही बहुत खट्टा नहीं लेना है हमें, क्योंकि ज़्यादा खट्टी छाछ अच्छी नहीं लगती है। इसमें एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच डाला है काला नमक। और इसमें जा रहा है आधा चम्मच चाट मसाला। हमें इसमें सफ़ेद नमक नहीं डालना है क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है। आधा चम्मच डाल दिया है भुना हुआ जीरा पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे पानी और जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे हम ब्लेंड करेंगे। अब ये छाछ हमने बनाकर तैयार कर ली है। ओपन कर लेते हैं जार को और ये देखिए, तो बस इसे हम सर्व करेंगे। और ये छाछ हमने सर्व कर ली है। बहुत ही टेस्टी मसाला छाछ बनके तैयार हुई है। अब इस छाछ के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर।
ये ऊपर से भी दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगी और टेस्ट भी इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। ये जीरा पाउडर इसके अंदर।
और अब हम इसे पुदीना पत्ते से गार्निश करेंगे।
और ये हमारी एकदम ठंडक प्रदान करने वाली मसाला छाछ हो चुकी है बनकर तैयार। टेस्टी चटपटी मसाला छाछ ज़रूर एंजॉय कीजिए। छाछ गर्मियों के लिए बेस्ट ड्रिंक होता है क्योंकि दही अंदर तक हमें ठंडक प्रदान करता है और छाछ पीने में भी टेस्टी लगती है। तो मैंने ये बनाई है धनिया पुदीना टेस्टी छाछ और साथ ही हमने बनाई है मसालेदार ये छाछ। तो दोनों छाछ हो चुकी हैं बनकर तैयार। आप भी गर्मियों में इसी तरह की ठंडक प्रदान करने वाली ये ड्रिंक अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई कीजिए। ये chaach recipe अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।